प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए Mera Guruji चैनल को और घंटी दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर प्याज में ऐसी क्या चीज होती है जिसकी वजह से हमें न चाहते हुए भी रोना पड़ता है? आज हम आपको प्याज में मौजूद रहने वाले उन्हीं तत्वों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी वजह से हमारी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। प्याज बेशक हमारी आंखों को पीड़ा पहुंचाता हो, इसके बावजूद हम प्याज के स्वाद की वजह से दूरी नहीं बना पाते। प्याज न सिर्फ सब्जियों में इस्तेमाल किया जाता है, बल्कि पकोड़े और सलाद के रूप में भी प्याज की बड़े स्तर पर खपत होती है। आइए अब जानते हैं प्याज में मौजूद रहने वाले उन तत्वों के बारे में जिनकी वजह से हमारी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। प्याज में एक केमिकल पाया जाता है जिसे syn Propanethial S oxide कहते हैं। प्याज छिलते या काटते वक्त ये केमिकल बाहर निकल आता है और हमारी आंखों की lacrimal gland पर असर डालना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से हमारी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। इस पूरी प्रक्रिया के लिए हमारे वैज्ञानिक पहले एलिनेस नाम के enzyme को वजह बताते थे, लेकिन अब प्याज में लेक्राइमेटरी फैक्टर सिंथेस नाम का नया enzyme पाया गया है। प्याज काटते वक्त लेक्राइमेटरी फैक्टर सिंथेस enzyme बाहर निकल आते हैं और हमारी आंखों के साथ संपर्क में आ जाते हैं, जिसके बाद हमें मजबूरन रोना पड़ता है। हम सभी के चहेते प्याज में कई प्रकार के औषधीय गुण पाए जाते हैं। घर घर में मिलने वाला प्याज कई तरह के पोषक तत्व, विटामिन और खनिज से भरपूर होता है। इतना ही नहीं, प्याज में calcium, magnesium, sodium, potassium, selenium, phosphorus, vitamin C, vitamin B six और फाइबर भी होता है। ये तत्व हमारे शरीर और स्वास्थ्य के लिए काफी फायदेमंद है। दोस्तों, हमारी टीम ने KPL classes start कर दी है स्कूल स्टूडेंट्स के लिए। अभी आप क्लास टेन के साइंस और मैथ्स की गेमिफाइड ट्यूशन क्लासेज ले सकते हो। यदि किसी स्टूडेंट्स को मोबाइल ऐप बनाना सीखना हो तो वो भी हमारी live face to face classes join कर सकता है।